यह आnis 8,000 रुपए और पहु bi 3,2508 है चीख है अ錯क है इस तरी इस दिया अनुपात का प्रस्न है रहे ए रेशीयों का ठीक है पहले दूसरे का अनुपात 5 है इस पहले दूसरे मानी लिए आपने मान लिया दो एकस है तो दूसरा अपने आप 5 x हो जाया जैरा ठीक है ओर तीसरे में कोई परिवरतानद ना हो तो गुढनफल 32 हो जाता है तो पहले प्रतिबंद की अनसार प्रतिबंद की अनसार पहली step के अनुसार अगर आप देखें, तो पहले क्या था, 2x था, गुणे 5x था, और गुणे y था, कितना हो रहा था गुणनफल, 800, गुणनफल कितना हो रहा था, 800, तो 5 दूनी 10, 10 x y, 10 x square y, 10 x square y, बराबर कितना हो रहा था, 800, ठीक है, एक 0 से x 0, एक 0 कट गया, तो x square y का मान कितना आ गया, 80, तो पहला प्रतिबंद में x square y का मान आ गया, आपका 80, दूसरा प्रतिबंद क्या कह रहा है, कि यदि दोनों में, पहले और दूसरे दोनों में 6 जोड दिया गया, तीसरों में कोई परिवर्दन नहीं किया गया, तो ग प्रतिबंद, 2x plus 6 multiplied by 5x plus 6 multiplied by y is equal to 32, ठीक है, इन सब का गुड़न फल कितना आ गया, 32, निकालना क्या है, तीनों में सबसे बड़ा पुणांख कौन सा है, ये गया करना, ठीक है, तीनों की value पहले find out करनी पड़ीगे हम लोगों, इसको तोड़ने तो 2x का गुड़ा होगा, 5x में ते कितना हो जाएगा, 10x square, ये हो गया आपका, 10x square, फिर 2x का गुड़ा 6 में हुआ, तो 12x ठीक है, और 5x का गुड़ा 6 में हुआ, तो 30x, 12x और 30x कितना हो गया, 12 और 30, 32, 32x, 32x, 22x, इसी दे लिखना है, प्लस 6 गुड़े 6, कितना हो गया, 36, 6 गुड़े 6, 36, multiplied by y, बराबर, इधर आप देखें, तो लिखा हुआ है, 32, 32 को आप क्या समझ सकते हैं, 80 गुड़े 40, 80 गुड़े 40 लिखा हुआ है, कुल मिला कि ये 32 का मतलब क्या हुआ हुआ, 80 की वैली x square y, 80 की वैलू कितना है, x square y के, और 40 अलग से, ठीक है, ये 32 लिख गया, y से आप y को काट सकते हैं, y से इस y को काट सकते हैं, तो उधर कितना हो गया, 40 x square, 40 x square, सारी चीजों को उस तरफ ले चलें, तो 40 x square से 10 x square ये वाला घट गया, तो कितना बच के आपका, 36 x square, और 42 x उधर जाके कितना हो गया, minus का 46, और minus का 36 बरावर 0, ठीक है, 36 x square, minus 42 x, minus 36 बरावर 0, अभी आप ये देख रहे होंगे, कि सब में 6 से भाग गया सकता है, तो 6 से भाग दे ले, 5 x square, क्या बन जाएगा ये, थोड़ा सा जगा खाली कर ले, अब देखें, तो 5 से भाग हो जाएगा, तो कितना हो गया, 6 x square, minus, 6 से भाग हो गया ना, तो 5 x square, 5 x square, minus 6, 72, 7 x, minus 6, 6, बरावर 0, ठीक है, अब 6, 35, 30 को इसे साब से आप तोड़ें, विगात सम्मीकरण में, कि 7 x का मान दे, 7 x को represent करें, इसको आप ऐसे तोड़ सकते हैं, कि 5 x square, minus 10 x, plus 3 x, 10 x, plus 3 x, 10 x, 30 भी बन गया, minus का 30 x square भी बनेगा, गुना करने में, और इस तरीके से, minus 10 x, plus 3 x किता हो जागा, minus 7 x, तो 7 x की जगा, आपने क्या लिख दिया, minus 10 x, plus 3 x, minus 6, is equal to 0, 5 x common ले लें, तो कितना हो जाएगा, x minus 2, plus का 3 common ले लें, तो कितना हो जाएगा, x minus 2, is equal to 0, तो x minus 2, और 5 x, plus 3, is equal to 0, x की value negative हो नहीं सकती, तो इससे कोई लिना देना नहीं, x बराबर कितना हो जाएगा, 2, x minus 2 बराबर, या तो 0 क्या, दो संख्याओं का गुडन फल, तो दूसरी संख्याओं 0, अगर दूसरी संख्याओं 0 हम मानते हैं, तो 5 x plus 3 बराबर 0, यानि x बराबर कितना हो गया, minus 3, plus 5, तो वो संबब नहीं है, इसलिए x बराबर, x minus 2 बराबर 0, यानि x बराबर 2, x बराबर 2 हो गया, तो पुर्णांग किस तरीके से थे पहला पुर्णांग था था पहला पुर्णांग था आपका 2x यानि 2 दूनी 4 पहला पुर्णांग कितना था 2x था तो 2 दूनी 4 दूसरा पुर्णांग कितना था 5x यानि 2 5 से 10 दूसरा पुर्णांग हो गया आपका 10 अब 10 गुणे 4 40 हो ग यानि Y तीनों पुर्णांकों का गुणंफल कितना था तीनों पुर्णांकों का गुणंफल था 800 तो 40 में कितने का गुणा करें कि 800 हो जाए 20 का है अगर आप समझ नहीं पा रहें तो इसको ऐसे समझें कि पहली जो हम लोगों की equation आई थी, वो आई थी, x square by आई वराबर 800, x square y, नहीं भई, x square y नहीं, पहला 2x और दूसरा 5x multiplied by y is equal to 800 आया था, ठीक है, 2x की value आपकी कितनी हो गई, 4, 5x की value कितनी हो गई, 5x की value, 2x की हो गई, 4, 5x की 5 दोनी, 10, y कमान आपको find out करना है, ठीक है, तो ये 4, 1,0 से 1,0 कट गया, 4 से 20 बार में कट गया, y कमान हो गया, इस तरीकस भी निकाल सकते हैं, ठीक है, 20 आगई यहाँ पर आपकी value, सबसे बड़ी संख्याने बाल में थे,